हेलो स्टूडेंट, मेरा नाम है शिवाय सिंह और आप देख रहे हैं WifitoliFi. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेटल में दूसरी जो टॉपिक है, what happens when a metals react with water, यानी मेटल जब रिएक्ट करते हैं water से तो हमें किस तरह का प्रोडक्ट मिलता है और वो रिएक्शन की प्रोसेस में क्या-क्या चीज़ रिक्वायर्ड होती हैं। तो ये chapter number third metal and non metal class 10 से है। तो यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि मेटल को हम water से रिएक्ट करा के देखेंगे तो water आपका यहाँ पे कई फॉर्म में हो सकता है। जैसे water कहने का मतलब कि हम रिएक्शन देखेंगे कि कौन से ऐसे मेटल हैं जो कोल्ड water से रिएक्ट करते हैं, कौन से हैं जो हॉट water से करते हैं और कौन से ऐसे हैं जो स्टीम के फॉर्म में यदि water हो तो उससे रिएक्ट करते हैं। और कुछ ऐसे भी मेटल हैं जो water के किसी भी फॉर्म से रिएक्ट नहीं करते हैं। तो ये सभी चीज़ जानेंगे इस वीडियो में। आइए देखते हैं सबसे पहले इसका जनरल फार्मूला क्या हो सकता है। यदि मेटल को हम water से रिएक्ट कराते हैं तो हमको मिलता है मेटल ऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन, ठीक है। यदि इसी मेटल ऑक्साइड को हम दोबारा water से रिएक्ट कराएं तो हमें मिलेगा मेटल हाइड्रोक्साइड। यदि आप ऐसे भी कह सकते हैं कि यदि हम मेटल को एक्सेस अमाउंट ऑफ water से रिएक्ट कराते हैं तो हमको मेटल हाइड्रोक्साइड मिलेगा। तो ये तो हो गई जनरल फॉर्म। अब आते हैं विथ कोल्ड water, ठीक है ना। यदि हम मेटल को कोल्ड water से रिएक्ट कराएं तो देखते हैं कि हमें क्या मिलता है। तो कोल्ड water के लिए रिएक्शन करने के लिए हम सबसे पहले लेंगे जैसे पोटेशियम हो गया या फिर सोडियम हो गया, ये दो चीज़ें जो हैं वो बहुत ही वायलेंटली रिएक्ट करती हैं कोल्ड water से। तो पहले हम पोटेशियम से रिएक्शन समझते हैं। मान लिया कि हमारे पास पोटेशियम है और हम इसे एच टू ओ से रिएक्ट कराते हैं। ये आपका सॉलिड के फॉर्म में है, ये आपका लिक्विड के फॉर्म में है, ठीक है ना, कोल्ड water है। जैसे हम रिएक्शन कराएंगे तो हमें मिलेगा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो कि एक्वस के फॉर्म में होगा प्लस एच टू गैस, ठीक है ना। आइए इसको बैलेंस कर लेते हैं। टू, ये टू हो जाएगा और ये पोटेशियम, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया हमारा एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन हो गया। एक चीज़ और बता दूं कि ये जो प्रोसेस होती है पोटेशियम के साथ water के साथ जब रिएक्ट करता है तो ये एक्सोथर्मिक प्रोसेस होती है। एक्सोथर्मिक मतलब कि ये जब रिएक्शन होगी तो इसके साथ साथ जो इसका प्रोडक्ट होगा यहाँ पे हीट भी निकलेगी। क्या निकलेगी? हीट एनर्जी निकलेगी आपकी, हीट एनर्जी, ठीक है ना। एक्सोथर्मिक प्रोसेस का मतलब कि एनर्जी निकलती है। तो जैसे हम पोटेशियम को water के साथ रिएक्ट कराएंगे तो हमें हीट एनर्जी भी देखने को मिलेगा। अब इसी तरह सोडियम का भी है। यदि हम सोडियम को सॉलिड के फॉर्म में ले लेते हैं, ठीक है ना, जैसे इसे हम water से रिएक्ट कराएंगे किस प्रकार का, कोल्ड water से, तो हमें क्या मिलेगा, sodium hydroxide plus H two gas, ठीक है ना। ये आपका क्या होगा, एक्वस के फॉर्म में होगा। और जैसे पोटेशियम एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस था, उसी तरह सोडियम भी water के रिएक्शन के बाद क्या होगा, ये भी एक आपका Heat energy that's means exothermic process होगा। हीट एनर्जी को हम ऐसे डेल से भी दिखाते हैं, ठीक है ना। आइए इसको बैलेंस कर लेते हैं, तो बैलेंस, ठीक है ना, तो ये आपका बैलेंस केमिकल रिएक्शन हो गया। तो हमने क्या देखा कि सोडियम और पोटेशियम जब कोल्ड water से रिएक्ट करते हैं तो बहुत ही वायलेंटली करते हैं, बहुत ही जल्दी रिएक्ट हो जाता है और इसमें एक तरह से फायर डेवलप हो जाता है, ठीक है ना, फायर कैरी कर लेता है जो है हाइड्रोजन गैस है। इसी का अपोजिट एकदम है कि यदि हम कैल्शियम, ठीक है ना, कैल्शियम जो कि सॉलिड के फॉर्म में यदि लेके water के साथ रिएक्ट कराते हैं, water किस फॉर्म में है, कोल्ड water है, तो जैसे ही रिएक्ट कराएंगे तो हमें क्या मिलेगा, calcium hydroxide and H two gas, ठीक है ना, और ये एक्वस के फॉर्म में होगा। ये आपने सॉलिड का लिया लिक्विड, लेकिन ये जो प्रोसेस होगी कैल्शियम की water के साथ रिएक्शन जब कराएंगे तो ये एक्सोथर्मिक नहीं होगी। देखिए मैंने यहाँ पे हीट एनर्जी वगैरह नहीं लिखा हुआ है, ये एक्सोथर्मिक प्रोसेस नहीं होगी। और साथ ही साथ जब कैल्शियम रिएक्ट करेगा तो ये बहुत ही स्लो रिएक्शन होगी, उतना फ्रिक्वेंटली या फिर वायलेंटली नहीं होगा पोटेशियम और सोडियम के कंपेयर में, ठीक है। तो हमने देखा कि कोल्ड water से कैसे मेटल रिएक्ट करते हैं और कौन से रिएक्ट करते हैं और कैसे रिएक्ट करते हैं। आइए जो देखते हैं उसका दूसरा पॉइंट। इसको जानने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, यदि अभी तक आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो इसे आप लाइक करें। कोई डाउट या सजेशन हो लास्ट में तो आप इसे कमेंट बॉक्स में लिखें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट करें SUBSCRIBE करने के बाद, ताकि मैं कोई भी नया वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए, ठीक है। आगे चलते हैं। जैसे मैंने देखा कि विथ हॉट water से क्या रिएक्शन देखने को मिलेगा, तो मोस्टली हॉट water से रिएक्शन हमको देखने को मिलता है मैग्नीशियम का। जैसे मान लेते हैं कि ये मैग्नीशियम है जो कि सॉलिड के फॉर्म में हमने लिया, और जैसे ही इसे हम एच टू ओ से रिएक्ट कराएंगे, ठीक है ना, एच टू ओ लिक्विड के फॉर्म में, और जो ये एच टू ओ है वो हॉट water है, तो हमारा प्रोडक्ट बन जाएगा magnesium hydroxide plus H two gas, ठीक है ना। और आप चाहें तो इसे बैलेंस कर लीजिए, ये टू हो जाएगा और ठीक है ना, ये आपका बैलेंस हो गया। तो मोस्टली हमको हॉट water से मैग्नीशियम देखने को मिलता है जो रिएक्ट करता है। अब आते हैं स्टीम के फॉर्म में। हमने कोल्ड water से रिएक्शन देखा, हॉट water से देखा, और लास्ट अब स्टीम से देखते हैं। तो स्टीम क्या है, water को जब हम देखते हैं कि जब भाप बनता है उसी को हम स्टीम बोलते हैं। तो हमें स्टीम से एल्युमिनियम, आयरन और जिंक के रिएक्शन देखने को मिलते हैं। आते हैं एल्युमिनियम पे। मान लिया कि हमने एल्युमिनियम सॉलिड के फॉर्म में ले लिया, ठीक है ना। जैसे इसे हम water से रिएक्ट कराते हैं, water किस फॉर्म में, स्टीम के फॉर्म में, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, गैस लिखेंगे, ठीक है ना। जैसे ही हम इस रिएक्शन को आगे बढ़ाएंगे तो हमको मिलेगा A L two O three जो कि एक सॉलिड के फॉर्म में होगा, साथ ही साथ एच टू गैस मिलेगा, ठीक है ना। इसे बैलेंस कर लीजिए, तो आप यहाँ से ऐसे कर दीजिए तीन, और ये भी थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, एक बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन हो गया। यदि हम आयरन की बात करें तो आयरन क्या है, आयरन को सॉलिड के फॉर्म में ले लीजिए और जैसे इसे हम water से रिएक्ट कराएंगे जो कि गैस के फॉर्म में होगा, स्टीम गैस के फॉर्म में होगा, और जो प्रोडक्ट बनेगा वो बनेगा F E three O four solid के फॉर्म में, साथ ही साथ एच टू गैस, ठीक है ना। देखिए इक्वेशन को, जो केमिकल इक्वेशन होते हैं उसे हम याद करते हैं, मोस्टली याद किया जाता है। यदि आप छोटे रिएक्शन को बनाना जान जाते हैं तो आप बड़े रिएक्शन को भी आसानी से ट्रिक वाइज याद कर सकते हैं, ठीक है ना। ये आपका थ्री हो जाएगा। तो इसी तरह जिंक का भी होता है। तो हमने देखा कि स्टीम से मोस्टली एल्युमिनियम, जिंक और आयरन के रिएक्शन देखने को मिलते हैं, और किस तरह मिलते हैं हमने बताया। अब आते हैं एक लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट पे। हमने रिएक्शन किस कैसा कैसा देखा, कोल्ड water से, हॉट water से, स्टीम water से। But metal like lead, copper, silver and gold, ये ऐसे चारों मेटल हैं जो water के किसी फॉर्म से रिएक्शन नहीं करते, ना ही हॉट से, ना ही कोल्ड से, ना ही स्टीम से, ठीक है ना। तो ये एक्सेप्शन है, बार बार पूछे जाते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि फेसबुक पेज पे हैं तो प्लीज़ पेज को लाइक कर दीजिए, यदि Youtube पे हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करने के साथ साथ बेल आइकन को भी हिट कर लीजिए, ताकि कोई भी मैं वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। Thanks for watching and visit again.